फाइव में बच्चों कहा है आकृति छः दशमलव एक सात में पी ओ क्यू एक रेखा है, किरण ओ आर रेखा पी क्यू पर लंब है, किरणों ओ पी और ओ आर के बीच में ओ एस एक अन्य किरण स्थित है। तो सिद्ध कीजिए कि एंगल आर ओ एस बराबर एक बट्टे दो angle Q O S minus angle P O S. Diagram आपको दे रखा है सामने, आप डायग्राम देखिए और तब तक मैं लिख लेता हूँ कि क्या क्या दे रखा है और सिद्ध क्या करना है। तो जो चीज़ दे रखी है उसको लिख लेते हैं हम पहले। दिया है, क्या क्या दे रखा है आपको, बोला है ओ आर पी क्यू पर लंब है, ओ आर रेखा पी क्यू पर लंब है। अब एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, ठीक है, अगर कोई भी रेखा किसी दूसरी रेखा पर क्या है लंब डालती है तो वो वहां पर कितने डिग्री का एंगल बनाती है, 90 डिग्री का एंगल बनाती है। ये आपको Class 10th में भी बहुत आ, काम में आने वाला है। उसके बाद देखो सिद्ध क्या करना है वो लिख लेते हैं, बहुत ईजी क्वेश्चन है ये, सिद्ध करना है। इसमें आप राइट हैंड या लेफ्ट हैंड लेकर के दोनों को सॉल्व कर सकते हैं, वो आप पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे जो सिद्ध करना है वो है आपका angle R O S equal to one by two bracket में angle Q O S, Q O S minus दूसरा एंगल है आपका P O S, P O S, ठीक है। ये आपको क्या करना है, प्रूव करना है। तो यहाँ से अगर हम देखें Q O S, Q O S और दूसरा आपको दे रखा है P O S, P O S. तो क्या हम यहाँ पे क्यू ओ एस को, किसको, क्यू ओ एस को, देखो यहाँ पे अगर मैं बोलूँ एक रास्ता ये जा रहा है, एक रास्ता ये, यानी हम इसको टोटल क्यू ओ एस को हम लिख सकते हैं दो रूपों में, Q O R plus R O S, दो भागों में क्या कर सकते हैं, बांट सकते हैं किसको, क्यू ओ एस को। कौन कौन सा भाग हो जाएगा, एक हो जाएगा आपका क्यू ओ आर, दूसरा हो जाएगा आपका आर ओ एस, दो भागों में लिख सकते हैं। ऐसे आपको क्या चाहिए, माइनस का पी ओ एस, तो पी ओ एस को हम क्या लिख सकते हैं, पी ओ आर, क्या लिख सकते हैं, पी ओ आर माइनस हो जाएगा आपका क्या, आर ओ एस, क्या हो जाएगा माइनस आर ओ एस। यानी अगर हम इस पूरे में से इतना हिस्सा माइनस कर दे तो आपका वापस यही चीज़ निकल के आ जाएगी पी ओ एस। क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमको चाहिए क्या, आर ओ एस चाहिए, और आर ओ एस कहाँ से आएगा, जब हम ये वाला पूरा हिस्सा लेंगे, यानी यहाँ से लेकर के ये हिस्सा जब हम पूरा लेंगे तो यहाँ पे एक आपको आर ओ एस मिल जाएगा। और फिर यहाँ पे देखो ये अगर आप माइनस कर देंगे इतना हिस्सा तो आपका वापस ये चीज़ निकल करके आ जाएगी। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं right hand side, right hand side, ठीक है। राइट हैंड साइड आपकी क्या है, वन बाई टू ब्रैकेट में आपका angle Q O S, Q O S minus angle P O S. अब ऐसे क्यू ओ एस को मैंने बोला दो भागों में बांट सकते हैं, देखो क्यू ओ एस को हम लिख सकते हैं Q O R कैसे लिखना है देखो, वन बाई टू बड़ा ब्रैकेट लगाया, आ जाएगा Q O R, angle Q O R plus यहाँ से यहाँ तक, तो क्या कर रहे हैं हम, पहले हम यहाँ से यहाँ तक गया, प्लस किया, फिर आगे दूसरा हिस्सा आपका क्या है आर ओ एस, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस का आर ओ एस, बट सामने क्या लग जाएगा एंगल आर ओ एस लग गया, ब्रैकेट क्लोज, फिर सामने क्या है माइनस लगाया, फिर से ब्रैकेट ओपन, फिर एंगल पी ओ एस लिखना है, पी ओ एस, इसको हम क्या लिख सकते हैं पी ओ आर, यहाँ पे देखो क्या आपका आर, तो यहाँ पे आ जाएगा एंगल पी ओ आर। अगर हम इस पूरे में से पी ओ आर में से यहाँ से इतने में से अगर मैं ये वाला हिस्सा माइनस करूँ तो वापस देखो क्या आ जाएगा आपका पी ओ एस आ जाएगा ना, पी ओ एस। तो वही चीज़ मैं यहाँ पे कर रहा हूँ कि पी ओ आर में से मैं घटा दे रहा हूँ कौन सा R O S angle, angle R O S घटा रहा हूँ। तो अब देखो आपके पास क्या बचता है, तो आपने सिंपली क्या करना है, इस ब्रैकेट को ओपन कर देना है। तो ये आ जाएगा one by two angle Q R Q O R plus angle R O S. बहुत ईजी, देखो कोई इसमें ज़्यादा मेहनत का काम आपको नहीं करना पड़ेगा। माइनस ये माइनस ये प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा एंगल पी ओ आर, फिर ये माइनस ये माइनस मिलकर क्या हो जाएगा प्लस, क्या आ जाएगा एंगल आर ओ एस। अब यहाँ पे फिर से ब्रैकेट कर देते हैं हम। अब देखो क्यू ओ आर स्टार्टिंग में आपको मिल होगा कि क्यू ओ आर क्या है आपका 90 डिग्री है या नहीं, देख लो Q O R, Q O R देखो यहाँ 90 डिग्री बना रहा है, तो इसका मान क्या आ जाएगा 90। फिर प्लस आर ओ एस, देखो एंगल आर ओ एस और यहाँ पे एंगल आर ओ एस, ये भी प्लस में ये भी प्लस में, दोनों जुड़ के आ जाएंगे क्या दो एंगल आर ओ एस। फिर minus P O R, P O R ये वाली देखो मैंने क्या कहा था, जब ये रेखा लंब बनाती है तो उसके दोनों ओर क्या बनते हैं 90 डिग्री एंगल बनता है, तो जब यहाँ 90 है तो ये भी क्या हो जाएगा 90 डिग्री हो जाएगा, तो पी ओ आर भी कितना हो जाएगा 90 डिग्री। फिर से ब्रैकेट लगाया, इस 90 से ये 90 क्या हो जाएगा कट, तो आपके पास क्या बचता है टू एंगल आर ओ एस, तो यहाँ से आ जाएगा वन बाई टू और सामने क्या है मल्टीप्लाई में टू एंगल आर ओ एस, इस टू से टू हो जाएगा कट, तो आपके पास क्या बचा एंगल आर ओ एस रह गया। तो यहाँ से आ गया आपका राइट हैंड साइड बराबर लेफ्ट हैंड साइड, ठीक हो गया, या left hand side equal to आ गई राइट हैंड साइड। इसी के साथ आपका क्वेश्चन नंबर फाइव हो चुका है कंप्लीट।